नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. दुनिया में रेलवे नेटवर्क की शुरुआत छठवीं शताब्दी से हो गई थी। जब भी रेलवे से पुरातन समय का नाम निकलता है तब तक ग्रीस का नाम सामने आता है। ऐसे में छठवीं शताब्दी से लेकर अब तक रेलवे के नेटवर्क ने काफ़ी सफलता प्राप्त की और अपने आप में आधुनिकता के सांचे में ढाल लिया। आज के समय में दुनिया के सबसे अधिक ट्रांसपोर्टेशन का उत्तम मार्ग रेलवे ही है, परंतु बावजूद इसके आज भी दुनिया में कई ऐसे देश हैं जहां पर रेलवे का एक प्लेटफॉर्म तक नहीं है। इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे ऐसे ही कुछ देशों के बारे में और उनके नाम के बारे में जिनमें अभी तक एक भी प्लेटफॉर्म नहीं है। पहला देश है कुवैत। कुवैत दुनिया का ऐसा देश है जो कि आधुनिकता की सारी सफलताओं को प्राप्त करने के बावजूद भी अपने यहाँ रेल नेटवर्क खड़ा नहीं कर पाया। हालांकि कुवैत दुनिया में कच्चे तेल का सबसे बड़ा भंडार है, बावजूद इसके यहाँ पर रेल नेटवर्क नहीं है। हालांकि वर्तमान में यहाँ पर 1200 मील लंबे रेल नेटवर्क के प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया गया था, जो कि कुवैत से ओमान के बीच होगा। दूसरा देश है भूटान। भूटान में आज भी किसी प्रकार का कोई रेल नेटवर्क नहीं है। भूटान यहाँ साउथ एशिया का सबसे छोटा देश है और भूटान दुनिया का और एशिया का ही सबसे गरीब देश माना जाता है। इस देश में भी अभी तक यातायात का प्रमुख साधन सड़क मार्ग ही रहा है। हालांकि कुछ समय पहले भारत सरकार ने नेपाल से तैरोबारी से पश्चिम बंगाल के हाशिमारा तक 11 मील लंबे रेल नेटवर्क की शुरुआत करने का ऐलान किया था। बताया जा रहा है कि ये रेल नेटवर्क भूटान से होकर गुजरेगा, जिससे भूटान वासियों को पहली बार रेल नेटवर्क की सुविधा प्राप्त होगी। तो चलिए अब बात करते हैं तीसरे देश की। इसके अलावा एक और देश है जिसका नाम है गिनिया बिसाऊ। गिनिया बिसाऊ पश्चिम अफ्रीका का एक देश है, जिस देश में आज तक कोई रेलवे नेटवर्क नहीं है। हालांकि साल उन्नीस सौ अठानवे में पुर्तगाल के साथ किए गए एक समझौते में इस देश में भी रेल नेटवर्क लाने का प्रयास किया गया था, लेकिन उस समझौते के बाद आज तक उस समझौते पर कोई भी काम शुरू नहीं किया गया। इस देश में सभी कामकाज केवल सड़क मार्ग के द्वारा ही किए जाते हैं और बुरे यातायात और ट्रांसपोर्ट का माध्यम केवल सड़क नेटवर्क ही है। इसके अलावा एक और देश है जिसका नाम है आइसलैंड। आइसलैंड एक ऐसा देश है जहां पर केवल तीन ही रेलवे नेटवर्क है। इस देश में आबादी बहुत कम है और जलवायु की भी बहुत सख्त है।
इसी कारण से विशेषज्ञों ने यहाँ पर रेलवे नेटवर्क संचालित करने के लिए बहुत ही चुनौतीपूर्ण कारणों को सुलझाया है। हालांकि साल 1900 में इस देश में रेलवे नेटवर्क लाने के लिए काफ़ी प्रस्ताव भी लाए गए थे, परंतु बावजूद इसके उस पर कोई काम नहीं किया गया, जिसके बाद साल 2000 में इस देश की राजधानी में पहला रेल नेटवर्क लाया गया। इसके अलावा लीबिया एक ऐसा देश है जहां पर आज तक कोई रेलवे नेटवर्क यहाँ नहीं है। यहाँ पर जो रेलवे प्रोजेक्ट है अभी वो निर्माणाधीन है। यहाँ पर सिविल वॉर के समय पुरानी रेलवे लाइन उखाड़ कर फेंक दिए गए थे और साल 1965 में यहाँ पर कोई भी रेलवे नेटवर्क ऑपरेशनल नहीं है। हालांकि साल 2001 में यहाँ पर रास अजादीर से लेकर सिरते तक रेलवे प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया गया था और साल 2008 से लेकर 2009 के बीच रास अजादीर से लेकर त्रिपोली तक रेलवे लाइन पर काम शुरू किया गया था। इसके अलावा एक और देश है साइप्रस। साइप्रस एक टापू पर बसा हुआ देश है। किसी समय साइप्रस में भी रेल नेटवर्क हुआ करता था। साल 1905 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक इस देश में एक रेलवे नेटवर्क हुआ करता था, परंतु इस देश पर आर्थिक महासंकट के दौरान वह रेल नेटवर्क भी बंद हो गया, जिसके बाद आज तक इस देश में किसी भी प्रकार का कोई रेलवे नेटवर्क नहीं है और इसलिए यहाँ पर ट्रांसपोर्ट के लिए सड़कों का ही इस्तेमाल किया जाता है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।